बहिष्कार का ऐलान किया गया है। वकील भी न्यायिक कार्य नहीं करेंगे। वकीलों पर अत्याचार के खिलाफ कार्य बहिष्कार का ऐलान किया गया है। पूरे प्रदेश में आज वकील हड़ताल पर रहने वाले हैं, कार्य बहिष्कार करने वाले हैं। तो आपको बता दें कि आज यूपी बार एसोसिएशन कार्य बहिष्कार करने वाला है। कार्य बहिष्कार का ऐलान आज किया गया है। तो लखनऊ से बड़ी खबर आप तक पहुँचा रहे हैं, जहाँ पर आज यूपी बार एसोसिएशन कार्य बहिष्कार करने वाला है। वकील भी न्यायिक कार्य नहीं करेंगे। तो वकीलों पर अत्याचार के खिलाफ कार्य बहिष्कार का ऐलान किया गया और पूरे प्रदेश में आज वकील हड़ताल पर रहने वाले हैं। तो लखनऊ से बड़ी खबर आप तक पहुँचा रहे हैं। तमाम मुद्दों को लेकर के आज कार्य बहिष्कार का ऐलान किया गया है। वकीलों पर अत्याचार के खिलाफ कार्य बहिष्कार का ऐलान किया गया है। तो पूरे प्रदेश में आज वकील हड़ताल पर रहने वाले हैं और आज यूपी बार एसोसिएशन कार्य बहिष्कार का ऐलान कर रहा है। तो वकील भी न्यायिक कार्य आज करते हुए नजर नहीं आएँगे। अनूप हमारे साथ हमारे संवाददाता और ज्यादा जानकारी के लिए लाइव जुड़ गए हैं। अनूप, आपसे जानना चाहेंगे कौन कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिसको लेकर के आज वकीलों की तरफ से कार्य बहिष्कार का ऐलान किया गया?
देखिए मनीष, बिल्कुल आज ये प्रदेश के लिए बड़ी खबर है कि uttar pradesh जो बार एसोसिएशन है उसने हड़ताल का ऐलान किया है। आज कोई भी काम जो है किसी भी न्यायालय में नहीं किया जाएगा।
हम्म।
ये महा हड़ताल मानी जाएगी प्रदेश में वकीलों की, क्योंकि इसमें high court, सिविल court, जितनी भी संस्थाएँ वो सभी वकील जो है इसमें शामिल है।
हम्म।
आज कोई भी काम जो है करना करने का ऐलान कर दिया गया है, जिससे खासा प्रभावित जो है जनता को भी होना पड़ेगा, क्योंकि तमाम लोग जो है बड़ी संख्या में पहुँचते हैं। तो जो काम है वो पूरी तरह से ठप करने का ऐलान किया गया है। पूरे जो वकील हैं प्रदेश के वो हड़ताल पे हैं। उनकी मांग यही है कि जिस तरह से बीते दिनों लगातार जो अधिवक्ता है वो अपराधियों के निशाने पर रहे हैं, तमाम अधिवक्ताओं की हत्या की जा रही है, उनके साथ लूट होती है, उनके साथ बड़ी घटनाएँ होती हैं।
हाँ। जी।
कई बार ऐसा होता है कि ये खुद न्याय की लड़ाई लड़ते हैं लोगों के लिए, लेकिन ये अन्याय जो इनके साथ होता है, इनको निशाना बनाया जाता है। तो इनके ऊपर जिस तरह से हमले किए जा रहे हैं, इनकी हत्याएँ हो रही हैं और इनके साथ अन्याय हो रहा है, उसके खिलाफ जो है आज पूरी तरह जो uttar pradesh बार एसोसिएशन है वो लामबंद है।
हाँ।
वो एक दिन का पूरी तरह हड़ताल का ऐलान कर दिया है और सरकार से ये मांग कर रहे हैं कि अधिवक्ताओं की सुरक्षा को लेके जो है कोई कानून बनाने की अवस्था है, कहीं ना कहीं जो है ठोस कदम उठाने की आवश्यकता है।
हाँ।
तो जिसको लेके आज पूरी तरह से हड़ताल पे हैं और आज जनता को जरूर जो है इसका जो है कहीं ना कहीं जो है काम सामना उठाना पड़ेगा, उनको जो है कठिनाई झेलनी पड़ेगी, क्योंकि बड़ी संख्या में लोग पहुँचते हैं।
जी। जी।
चाहे हम कैदियों की बात करें तो जेल से जो कैदी पहुंचेंगे जिनकी आज पेशी होनी है वो काम जो है प्रभावित होंगे।
हम्म।
इसके अलावा बड़ी संख्या में रजिस्ट्री होती है तहसील में, वो जो है प्रभावित होंगी।
हम्म।
इसके अलावा जितने भी काम होते हैं court में, तो आज किसी भी तरह का कोई जो कार्य है वो वकील नहीं करेंगे और पूरी तरह से हड़ताल का ऐलान किए हैं। तो एक बड़ी खबर है uttar pradesh में आज की, जिस तरह से uttar pradesh बार एसोसिएशन ने हड़ताल का ऐलान किया है और इससे पहले ही इन्होंने सरकार को चेताया था कि जिस तरह से घटनाएँ हो रही हैं, अधिवक्ताओं को निशाना बनाया जा रहा है, तो अधिवक्ताओं की सुरक्षा के लिए कहीं ना कहीं ठोस कदम जो है सरकार को उठाने की आवश्यकता है और यही वजह है कि इन्होंने आज हड़ताल की है।
हम्म। जी। हम्म। जी अनूप, आपसे जानना चाहेंगे कि यूपी बार एसोसिएशन ने कब तक इस बहिष्कार का ऐलान किया, क्या आने वाले दिनों में भी बहिष्कार देखने को मिलेगा?
देखिए, अभी हाल ही में लखनऊ में अगर हम बात करें तो जो है कचना इलाके में शिशिर हत्याकांड के हुआ था।
हम्म।
बेबरता से जो है बुरी तरह से जो है कई लोगों ने मिल करके शिशिर त्रिपाठी जो अधिवक्ता थे उनकी हत्या कर दी थी। इसके अलावा कई बार जो है बड़ी घटनाएँ दिखाई दी हैं जहां पे अधिवक्ताओं को जो है निशाना बनाया जाता है, उनके ऊपर हमले किए जाते हैं। तो और सिर्फ राजधानी लखनऊ ही पूरे प्रदेश की अक्सर तस्वीरें सामने आती हैं जहां पे जो अधिवक्ता संघ है वो कहीं ना कहीं जो है निशाना बनता है।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे में एक दिन का ये हड़ताल जो है किया गया है और सरकार को ये चेताया जा रहा है कि सरकार जो है इस पर ठोस कदम उठाए, जो अधिवक्ता हैं उनकी सुरक्षा की गारंटी दे, अन्यथा आज एक दिन की जो हड़ताल है उसके आगे भी जो है ये फिलहाल देखना होगा कि एक दिन की हड़ताल के बाद जो है अब uttar pradesh बार एसोसिएशन जो है बैठक करेगी, तमाम जो इनके अधिवक्ता हैं और तमाम जो पदाधिकारी हैं वो बैठक करेंगे और आगे की रणनीति का ऐलान करेंगे कि यार इसके, इसके बाद क्या करना है।
जी। हम्म। जी।
लेकिन ये जरूर है कि एक दिन की हड़ताल में काफी बड़ा नुकसान जो है जहां राजस्व को तमाम जो विभागों को उठाना पड़ेगा, तो आम जनता को जो है बड़ी मुश्किल उठानी पड़ेगी।
हाँ। जी।
मनीष,
जी अनूप, यहाँ पर पूरे एक दिन का कार्य का बहिष्कार का ऐलान किया गया और पूरे यूपी में कार्य बहिष्कार का ऐलान किया गया, क्या लगता है आपको, क्या कुछ असर पड़ता हुआ नजर आएगा?
देखिए मनीष, मैंने जैसा बताया कि बड़ी संख्या में जो है रजिस्ट्रियां होती हैं वो प्रभावित होंगी।
हम्म।
इसके अलावा जेलों से जो कैदी जाते हैं जिनकी पेशी होती है तो वो प्रभावित होगी। इसके अलावा जो आम पब्लिक है उसके तमाम जो है काम होते हैं जो सीधे वकीलों के जरिए ही होते हैं, तो जब waqeel जो है काम नहीं करेगा तो जाहिर सी बात है कि उनको जो है प्रभावित होना पड़ेगा।
जी। हम्म। हम्म।
और जिस तरह से मौसम खराब है, ऐसे मौसम में जो है लोग जो है court तक पहुंचेंगे इस उम्मीद के साथ कि उनका काम होगा, लेकिन जब अधिवक्ता हड़ताल पे है तो जाहिर सी बात है कि कोई काम जो है आज न्यायालय में नहीं होने वाला है।
जी।
तो बड़ी जो है बड़ी संख्या रहेगी लोगों की जो इससे जो है प्रभावित रहेंगे, जिनको परेशानी उठानी पड़ेगी। अब देखना ये होगा कि एक दिन की हड़ताल के बाद जब अभी बार एसोसिएशन जो है बैठक करेगा उसके बाद आगे क्या निर्णय लेता है।
तो इसी खबर पर और ज्यादा जानकारी के लिए नरेंद्र प्रताप हमारे साथ, हमारे संवाददाता लाइव जुड़ गए हैं। नरेंद्र, आपसे जानना चाहेंगे, अगर बात की जाए मेरठ की तो क्या कुछ असर यहां पर देखने को मिल रहा है इस कार्य बहिष्कार का?
देखिए, जो वकीलों का आज काम है।
तो पूरे यूपी में कार्य बहिष्कार का ऐलान किया गया है। बार एसोसिएशन ने इस कार्य बहिष्कार का ऐलान किया है। चलिए, आप दोनों का तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।